नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? दोस्तों, जैसा कि मैंने अपनी कम्युनिटी पोस्ट में आप लोगों से पूछा था कि आप लोग मेरे से डंकी का रिव्यू चाहते हैं, सालार का रिव्यू चाहते हैं, तो आज दोस्तों मैं आप सबके सामने डंकी का रिव्यू लेकर आया हूं और आशा करता हूं दोस्तों कि ये जो आप रिव्यू देख रहे हैं ये अभी तक का आपका पहला रिव्यू होगा डंकी फिल्म को लेके। जी हाँ दोस्तों, rajkumarhirani की और shahrukh_khan द्वारा अभिनीत जो फिल्म है डंकी, वो रिलीज़ हो चुकी है। आज सुबह सुबह साढ़े नौ बजे उठ के जो है मैं सिनेमा हॉल में पिक्चर देखने गया था। मुझे ऐसा लगता है कि शायद मैं पहला रिव्यूअर होऊंगा जो आप तक ये डंकी का रिव्यू पहुंचा पा रहा है, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि कोई और रिव्यूअर सुबह साढ़े नौ बजे उठ के जो है पिक्चर देखने गया होगा। खैर, आप लोग वीडियो देख रहे हैं तो आप ही लोग डिसाइड कर सकते हैं कि मेरी वीडियो आपके पास सबसे पहले पहुंची, मेरी ब्रेकिंग न्यूज़ है कि रिव्यू कैसा है, या और कोई भी रिव्यूअर अब तक वीडियो बनाकर आपके तक पहुंचा चुका है। तो दोस्तों, अब मैं बात करता हूं डंकी फिल्म की कहानी की। दोस्तों, डंकी फिल्म की जो कहानी है वो हमें पहले से ही एक तरह से पता चल गई थी। डंकी एक्चुअली वो रूट होता है जो कि इलीगल माइग्रेंट्स लेते हैं एक देश से दूसरे देश में जाने के लिए, जब उनका वीज़ा नहीं लगता है, जब आ, उनको उनका वीज़ा रिजेक्ट हो जाता है, तब जो है वो डंकी रूट लेते हैं। डंकी रूट ऐसा रूट होता है जो कि आप इलीगली एक देश से दूसरे देश में जाने का इस्तेमाल करते हैं। वो चाहे वो आप सड़क के थ्रू जाएं, चाहे आप समुद्र के थ्रू कंटेनर्स में लद के जाएं, या किसी भी और तरीके से इलीगली आप माइग्रेंट बन के दूसरे देश में जाने की कोशिश करते हैं। इस दौरान जो है काफ़ी सारे लोग मारे भी जाते हैं। फिल्म में यही दिखाया गया है कि काफ़ी सारे लोग इस दौरान जो है मारे भी जाते हैं और कुछ ही किस्मत वाले होते हैं, तकरीबन 25% लोग मारे जाते हैं, 75% लोग पहुंच जाते हैं। तो चार में से एक बंदा मारा जाता है और बाकी ये तीन लोग पहुंच पाते हैं। और वहां पहुंचकर भी जो है उनके लिए लाइफ आसान नहीं होती है। फिल्म में भी दिखाया गया और एक्चुअल में हम लोगों को पता भी है दोस्तों कि जो इलीगल माइग्रेंट्स होते हैं, चाहे वो इंडिया के हों, पाकिस्तान के हों, बांग्लादेश के हों, वो एक एक कमरे में वहाँ पे, चाहे अमेरिका हो चाहे वो इंग्लैंड हो, वहाँ पे एक एक कमरे में बीस बीस पंद्रह पंद्रह लोग रह रहे होते हैं। तो इसी चीज़ को लोग को दोस्तों जो है दिखाया गया है इस फिल्म में। इस फिल्म में दिखाया गया बेसिकली दोस्तों कि तीन दोस्त होते हैं जो कि लंदन जाना चाहते हैं। उनका सपना होता है, क्योंकि वो इतने गरीब होते हैं घर में कि उनका किसी ना किसी का कुछ ना कुछ प्रॉब्लम रहती है घर में गरीबी की वजह से। किसी को घर चाहिए, किसी को अपना जो है माँ की नौकरी छुड़वानी है, किसी को कुछ करवाना है। चौथा दोस्त जो है दोस्तों, जैसे कि आपने उसमें देखा होगा ट्रेलर में कि एक इनका चौथा दोस्त भी होता है, वो दोस्त नहीं होता, वो उनको बाद में मिलता है, vickykaushal. अगर vickykaushal की मैं बात करूं दोस्तों, तो vickykaushal का बहुत ही छोटा रोल है।
अगर मैं टोटल उसकी फ्रेम साइज़ की बात करूँ तो शायद आठ से दस फ्रेम्स मिले होंगे vickykaushal को। और पिक्चर में भी लिखा हुआ है कि special appearance, guest appearance vickykaushal। तो जितना मेरे को लगता है शायद बॉबी देओल का रोल था एनिमल पिक्चर में, उससे भी कम आई थिंक उसका वन थर्ड रोल ही आप कह सकते हैं वो vickykaushal को मिला होगा। बट जैसा कि पिक्चर में ही बता दिया गया है कि वो गेस्ट अपीयरेंस है उनका, तो हम लोग भी यही, मतलब आप लोग भी पिक्चर देखने जाएंगे तो यही लगेगा कि गेस्ट अपीयरेंस ही था उनका। हालांकि अपनी छोटे से रोल में वो थोड़ा सा इम्पैक्ट पैदा करते हैं, बट vickykaushal को हम बाकी फिल्मों में देख चुके हैं, सैम बहादुर हो या अपनी उरी पिक्चर हो, वो इससे अच्छी पिक्चरें कर चुके हैं, ज़रा हटके पिक्चर हो, वो अपना टैलेंट दिखा चुके हैं। तो मुझे नहीं लगता कि उनको ये फिल्म करने की ज़रूरत थी, कोई छोटा एक्टर भी उनकी जगह होता तो चल जाता। बट ठीक है, rajkumarhirani की पिक्चर है, shahrukh_khan के साथ काम करने का मौका मिल रहा है, तो कौन ऐसा मौका जो है वो छोड़ता है। तो अब दोस्तों अगर मैं जैसे फिल्म की मैं आपको कहानी बता रहा था, फिल्म की पूरी कहानी है, स्पॉयलर्स आपको ज़्यादा नहीं दूंगा फिल्म के। अगर आप shahrukh_khan के फ़ैन हैं तो आप ये movie देखने जा सकते हैं। It's a one time watch. बहुत ही नॉर्मल स्क्रिप्ट है, हम लोगों को स्टोरी पहले से ही पता है। बस हाँ, ट्विस्ट ये है कि dunki के रूट के जरिए जो है shahrukh_khan उनको वहाँ पे पहुँचा देता है लंदन में, और उसके बाद वो पूरी फिल्म जो है वो इसी चीज़ में लगी रहती है कि वो बूढ़े हो चुके हैं सारे के सारे, shahrukh_khan वापस आ चुका है। माफ़ कीजिएगा मैं थोड़ा सा स्पॉइलर दे रहा हूँ आप लोगों को। shahrukh_khan वापस आ चुका है और वो इंडिया वापस आना चाहते हैं, बट क्योंकि आ, किसी कारण की वजह से जो है वो अपना आ, उनको इंडिया आने का वीज़ा नहीं मिल पाता है, तो वो फिर से shahrukh_khan की मदद लेते हैं इंडिया आने के लिए। तो पहले वो जाने के लिए shahrukh_khan की मदद लेते हैं लंदन, और फिर वापस आने के लिए shahrukh_khan की मदद लेते हैं। पूरी पिक्चर दोस्तों यही है। हाँ दोस्तों, जहाँ तक मुझे लगता है, एक तो फिल्म स्लो बहुत है, मतलब हाफ टाइम तक तो जो है ये लोग जा भी नहीं पाते हैं इंग्लैंड। हाफ टाइम तो जो पूरी की पूरी पंजाब है, लाटू गांव जो है, उसी में ही फिल्म जो है वो निकल जाती है। उसके बाद जो है ये लोग लंदन जाते हैं जैसे तैसे, जो भी dunki के रूट्स होते हैं उनके थ्रू। उसमें भी दोस्तों मैं मतलब मुझे ऐसा लगता है कि शायद थोड़ी सी और जो प्रॉब्लम्स आती है ना dunki रूट में लोगों को, वो थोड़ा सा और विस्तार तरीके से दिखाया जा सकता था। बट शायद क्योंकि ऑलरेडी पिक्चर बहुत स्लो थी तो इसलिए कुछ मतलब मतलब बहुत कम में ही उसको दिखाया गया कि कितनी प्रॉब्लम आती हैं। ये दोस्तों फिल्म जो है वो टिकट मतलब बॉक्स ऑफिस पे जो है बहुत ज़्यादा कमाल तो नहीं कर पाएगी। shahrukh_khan की movie है तो शायद इंडिया में ये दो सौ सवा दो सौ करोड़ तक पहुँचे, ओवरसीज़ भी जो है वो सौ सवा सौ करोड़ कमा जाए तो तीन सौ साढ़े तीन सौ करोड़ तो शायद मैं कह रहा हूँ शायद ये कमा जाए। पाँच सौ करोड़ की पिक्चर नहीं है दोस्तों ये। वन टाइम वॉच है, मैं इसको पाँच में से जो है वो ढाई स्टार दूँगा। स्लो movie है। एक दोस्तों जो मुझे इसमें पॉइंट अच्छा नहीं लगा, वो ये था कि आप एक तरह से डंकी को जो है बढ़ावा दे रहे हैं, क्योंकि वहाँ पे जब वो लोग पकड़े जाते हैं, इलीगल माइग्रेंट्स जो होते हैं, ये चारों जब पहुँच जाते हैं, shahrukh khan भी उनमें से एक होता है जो कि वहाँ पे पकड़ा जाता है। तो ऐसे वो बताते हैं तरीके कि आप इन तरीके से जो है, इन तीन चार तरीकों से आप इंग्लैंड की सिटीजनशिप ले सकते हैं। उसमें से एक तरीका होता है, मैं माफ़ कीजिएगा स्पॉइलर दे रहा हूँ आपको, कि आपको ये बताना है कि आपको इंडिया में ख़तरा है, अपने देश से ख़तरा है, तो आपको हम इंग्लैंड में असाइलम दे सकते हैं। अब shahrukh khan इसके लिए मना कर देता है, पर बाकी के तीनों की क्योंकि मजबूरी होती है, उन्हें पैसा कमा के जो है अपना घर भेजना है, इसलिए उनको इंग्लैंड की सिटीजनशिप चाहिए होती है। इसीलिए जो है वो ये अपने देश से दगा करते हैं और ये बताते हैं कि हाँ, हमें अपने देश में जो है हमारी जान का खतरा है, इसीलिए हमें जो है आप इंग्लैंड में असाइलम दे दीजिए, हम शरणार्थी बन के रहने के लिए तैयार हैं इंग्लैंड में। अब दोस्तों मुझे ये लगता है कि आप शायद जो डंकी रूट से जो लोग जाते हैं ना, उनको आपने कहीं ना कहीं इस पॉइंट से एनकरेज किया है कि आप जैसे तैसे करके वहाँ पे पहुँच जाइए और फिर ये आप तरीका अपना लीजिए कि आपके देश में आपको खतरा है तो आप इस तरीके से जो है आ सकते हैं। हालांकि फिल्म में बाद में ये दिखाया गया है कि उन्हीं लोगों को बाद में इंडिया में आने में यही प्रॉब्लम करता है, क्योंकि इंडिया वाले उनका वीज़ा यही कह के रिजेक्ट करते हैं बार बार कि आपको तो इंडिया आने में खतरा है, इसलिए आपने इंग्लैंड की सिटीजनशिप ली है, तो अब आप 20 साल 25 साल के बाद जब आप बूढ़े हो गए हैं तो आप इंडिया क्यों जाना चाहते हैं। इस इस चीज़ का दोस्तों उनके पास कोई जवाब नहीं होता है। हालांकि ओवरऑल अगर देखा जाए दोस्तों तो जैसा कि मैंने कहा कि फिल्म ये बॉक्स ऑफिस पर तो जो है उतना कमाल नहीं कर पाएगी। इंडिया में 200-250 करोड़ और बाहर सौ सवा सौ करोड़, मैक्सिमम साढ़े तीन सौ करोड़ तक जो है फिल्म कमा सकती है। बट हाँ, ये फिल्म कुछ अवार्ड समारोह में जाके अवार्ड्स जीत सकती है। विदेशों के कुछ अवार्ड समारोह में जाके जो है वो पक्का ये फिल्म अवार्ड्स जीत सकती है। एक्टिंग के नाम पे कोई खास एक्टिंग नहीं है दोस्तों। shahrukh khan को हमने इससे बड़ी बड़ी फिल्मों में अच्छी अच्छी एक्टिंग करते हुए देखा है। एक जो मुझे दोस्तों छोटी सी प्रॉब्लम हुई, जो कि जब इसका ट्रेलर आया था तब भी लोगों ने पॉइंट आउट किया था कि shahrukh khan अगर आपको पंजाबी नहीं आती ना तो आप मत बोलिए, या आप, मैं इतना कहता हूँ कि आप इतने बड़े एक्टर हैं, आप थोड़ी सी पंजाबी और उसका टोन सीख लीजिए। आपको कॉमेडी भी करनी है और पंजाबी भी बोलना है तो उसके लिए आपको थोड़ा सा वो पारंगत होना पड़ेगा, आपको थोड़ी सी उसकी हैबिट डालनी पड़ेगी। वो मतलब पता चलता है साफ कि आप सिर्फ डायलॉग बोलने के लिए डायलॉग बोल रहे हैं, आप कॉमेडी लाने के लिए वो डायलॉग बोल रहे हैं, वो फील के साथ आप मतलब एक जो पूरा पंजाबी होता है ना, वो फील के साथ आप जो है वो डायलॉग नहीं बोल रहे हैं। तो उसके हिसाब से आपको थोड़ी सी पंजाबी की प्रैक्टिस करनी चाहिए थी। अदरवाइज जो आपने पंजाबी के डायलॉग बोल रहे हैं वो उनकी डायलॉग डिलीवरी बहुत ख़राब है दोस्तों।
उसमें थोड़ा सा shahrukh khan जो है वो इम्प्रूव कर सकते थे। मैं एक बार फिर दोबारा कहूँगा, अगर आप shahrukh khan के फ़ैन हैं तो आप ये पिक्चर जाके देख सकते हैं, परंतु ये बहुत ही स्लो movie है। लगभग लगभग दो घंटे आई थिंक चालीस मिनट के आसपास की या दो घंटे तीस मिनट के आसपास की movie है। आ, कहीं कहीं जगह थोड़ी सी बोरियत होती है। अगर आपको वॉशरूम जाना है या कोई आपका इंपॉर्टेंट फ़ोन आ रहा है तो आप जाके जो है वो अटेंड कर सकते हैं। आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपने कुछ भी मिस कर दिया। आराम से अपने पेस पे जो है वो movie चलती है। और जैसा कि मैंने कहा कि अवार्ड शोज़ में ये जो movie है वो अवार्ड्स जीत सकती है। ओवरऑल मैंने आपको बता ही दिया कि पाँच में से मैं ढाई स्टार दूंगा इस movie को। डायरेक्शन में भी कुछ खास नहीं था दोस्तों करने के लिए, आ, बस एक छोटा सा जो है इसमें एक ट्विस्ट आता है, जिस तरीके से वो लोग इंडिया वापस आते हैं वो ट्विस्ट मैं आपको स्पॉयल नहीं दूंगा, स्पॉइलर उसका जो है वो एक ट्विस्ट थोड़ा सा अच्छा लगा देखने के लिए। आ, और दोस्तों एक जो आज का यूथ है ना, वो जब पिक्चर देखने जाता है ना तो वो खुशी खुशी बाहर आना चाहता है। तो ये भी एक फिल्म का नेगेटिव पॉइंट है कि ये फिल्म आपको थोड़ा सा ना सोचने पे मजबूर कर देती है। और ये आज का जो यूथ है ना वो शायद इस पिक्चर से रिलेट भी नहीं कर पाएगा, क्योंकि जो dunki की प्रॉब्लम है ना, जो इलीगल माइग्रेंट्स की प्रॉब्लम है, वो ज़्यादातर जो है वो पंजाब के लोगों में है। पंजाब के जितने भी लड़के हैं वो इलीगली माइग्रे माइग्रेट होके जो है वो जाना चाहते हैं लंदन वगैरह या अमेरिका जाना चाहते हैं, कनाडा जाना चाहते हैं। तो शायद आज का जो यूथ है पंजाब को छोड़ के बाकी पूरा यूथ जो है, जितने भी बड़े बड़े शहरों का या छोटे शहरों का भी है, वो शायद इस कहानी से अपने आप को लिंक ना कर पाए। और अगर मतलब लिंक तो कर ही नहीं पाएगा, लेकिन वो मतलब सोच भी नहीं पाएगा इस तरीके से कि जाना ही क्यों है यार, अपने इंडिया में इतने हमारे पास मौके हैं, चाहे हम लोग पढ़े लिखे हैं या ना पढ़े लिखे हैं। और एक जो छोटा सा मुझे पॉइंट दोस्तों बहुत ही अजीब सा लॉजिक लगा कि हमारे यहाँ पे जैसे shahrukh khan ने एक डायलॉग मारा था कि हमारे यहाँ पे परिंदे आते हैं, रशिया से आते हैं, साइबेरिया से आते हैं, हम तो हमारे परिंदे तो उनके ऊपर कभी कोर्ट केस नहीं करते कि क्योंकि उन्हें पता है कि उनका घर वहाँ पे बर्फ़ बन चुका है, वो वहाँ पे अगर रहेंगे तो मर जाएंगे। तो अगर हम लोग यहाँ पे तुम्हारे यहाँ पे लंदन आ रहे हैं तो तुम लोगों को क्या प्रॉब्लम है बॉस? ऐसा करके ना कोई टेररिस्ट भी आ सकता है या ऐसे ही कोई न्यूसांस फैलाने के लिए भी आ सकता है। आपके घर में अगर गरीबी है तो आप पढ़ लिख के उसको दूर कीजिए, पढ़ लिख के आप नौकरी कीजिए, या आप कोई बिजनेस करके नौकरी कीजिए, या मेहनत करके नौकरी कीजिए। इसलिए कह रहा हूँ जो आज का जो यूथ है ना वो एक अपनी अलग ही दुनिया में रहता है। तो सिर्फ पंजाब के एक यूथ को छोड़ के मुझे नहीं लगता कि कोई भी और जो यूथ है पंजाब के अलावा बाकी के जितने भी स्टेट्स हैं वो इस फिल्म से कनेक्ट कर पाएगा। इसीलिए मैं कह रहा हूँ आपको कि अगर बहुत हुआ तो ये फिल्म इंडिया में दो सौ ढाई सौ करोड़ कमा पाएगी, और बाकी ओवरसीज़ में क्योंकि थोड़ा बहुत कमा लेती है तो सौ सवा सौ करोड़ वहाँ से कमा लेगी।
कुछ दोस्तों, कुछ खास है नहीं movie में कहने लायक, करने लायक। स्टोरी हम लोगों को पहले से ही पता थी। अब दोस्तों इस ये वीडियो यहीं तक। कल मैं पूरी कोशिश करूंगा कि सलार फिल्म देख के आऊं। उसकी टिकट हालांकि मैंने अभी तक बुक नहीं करी है। सलार पिक्चर अगर कल देख के आता हूं तो वो भी कल मैं इसी टाइम पे कोशिश करूंगा कि आपको वीडियो बनाकर जो है उसका वीडियो दे सकूं। मेरी इस वीडियो को ढेर सारे लाइक करने के लिए, कमेंट्स करने के लिए, शेयर करने के लिए आप लोगों का बहुत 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 धन्यवाद। और मेरा चैनल अगर अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि मैं आपको क्रिकेट की, पॉलिटिक्स की, सिनेमा की ढेर सारी न्यूज़ आपको लेकर लगातार आता रहूँगा। आप लोगों का बहुत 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 धन्यवाद।